नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस YouTube channel पे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे tally prime software में जब हम लेजर क्रिएट करते हैं और लेजर क्रिएट करने के बाद बात आती है उस लेजर की लिस्ट ऑफ ग्रुप में से group selection की। तो यहाँ पर आके जो फ्रेशर अकाउंटेंट लोग होते हैं, यानी कि जिन्होंने जस्ट किसी कंपनी में अभी जॉब की शुरुआत करी है टैली सॉफ्टवेयर को सीख के, तो कंफ्यूजन यहाँ पे आके पैदा हो जाती है भी हमें इस लेजर का क्या group selection करें, क्योंकि टैली सॉफ्टवेयर आपको बोल के नहीं बताएगा भी आपको इस लेजर का ग्रुप आप ये दो, तो ये आपको ही पता होना चाहिए कि हमें इस लेजर का क्या ग्रुप देना पड़ेगा। ये जो लेजर हमने क्रिएट किया है इस लेजर का हमारी कंपनी के लिए क्या इंपॉर्टेंस है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके साथ कुछ बेसिक्स जो ग्रुप हम यूज करते हैं उसके बारे में हम आपके साथ प्रैक्टिकल बातें डिस्कस करेंगे, यानी कि ऐसे कुछ कॉमन ग्रुप्स के बारे में। कॉमन ग्रुप्स का मतलब चाहे उस कंपनी का जो लेवल है, चाहे वो मात्र 1000 मतलब कंपनी रुपए का चाहे उसका टर्नओवर है, चाहे उस कंपनी का 1000 लाख करोड़ टर्नओवर है, कोई फर्क नहीं पड़ता। जो बेसिक्स ग्रुप होते हैं वो सभी कंपनी के लिए सेम होते हैं। लेकिन जब हम लिस्ट ऑफ ग्रुप की हम बात करें तो काफी सारे ग्रुप हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं, लेकिन ये सारे के सारे जो ग्रुप है वो छोटे लेवल की जो कंपनी होती है, छोटे लेवल के जो दुकानदार होते हैं, उनको ये यूज करने की कोई प्रॉब्लम होती नहीं है, वो ज्यादातर इसको यूज करते ही नहीं है। और ये जो ग्रुप बने हुए हैं ये ज्यादातर बड़ी बड़ी कंपनी होती है जिनको जो टर्नओवर है वो काफी करोड़ों अरबों के अंतर होती है, उन्हीं के लिए ये ज्यादातर यूज होते हैं। और कुछ एक ऐसे ग्रुप होते हैं जो हमें बाद में अलग से क्रिएट करने भी पड़ते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे केवल फ्रेशर अकाउंटेंट लोगों के लिए जो कि group selection को लेकर काफी ज्यादा कंफ्यूज में रहते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो विशेषकर फ्रेशर अकाउंटेंट लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, रामबाण वीडियो है। तो वीडियो को आप एंड तक अगर देखोगे तो ही आप इसमें से group selection का जो मतलब है वो समझ पाओगे। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर प्रेस कर लें। वीडियो अगर आपको पसंद आए, इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेशर अकाउंटेंट लोग भाई लोगों के साथ इसको शेयर भी करें। तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जो group selection है वो स्टेप टू स्टेप आपको किस तरीके से यूज करने होते हैं वो आपको हम बताने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट जो ग्रुप होता है, जैसा कि आप देख रहे हो भी व्यापार में जो पूंजी लगाने वाला व्यक्ति है, चाहे वो व्यक्ति सिंगल पर्सन है तो भी वो कैपिटल अकाउंट है, अगर वो पार्टनर के रूप में 2 या 3 या 4 व्यक्ति हैं जो व्यापार स्टार्ट कर रहे हैं तो भी जब उनके हम लेजर क्रिएट करेंगे तो उनका जो group selection है वो कैपिटल अकाउंट ही रहेगा। ये जरूरी नहीं है भी अकेला व्यक्ति है वही कैपिटल अकाउंट है, अदर दूसरे जो पार्टनर है वो कैपिटल अकाउंट नहीं होते। व्यापार में जिसने भी इन्वेस्टमेंट किया है, यानी कि जिसका हिस्सा है उस दुकानदार के अंदर, दुकानदारी के अंदर, तो वो कैपिटल अकाउंट ही होता है। जैसा कि हम टैली सॉफ्टवेयर में लेजर हम क्रिएट करते हैं, मान लीजिए हमने एक लेजर यहाँ पर क्रिएट किया, एक हम लेजर, अब जैसा कि ये मैंने एक लेजर यहाँ पे क्रिएट किया मोहन सुथार का। मान लीजिए मोहन सुथार यहाँ पे इस कंपनी का मालिक है। कंपनी का मतलब कौन सा हो गया, जो इसकी खुद की कंपनी है MS enterprises. तो जब मोहन सुथार का लेजर बनेगा तो इस लिस्ट ऑफ ग्रुप में से उसका जो ग्रुप है वो हमें कैपिटल अकाउंट है जो देना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर सॉफ्टवेयर आपको कुछ बोल के नहीं बताएगा भी इस लेजर का आप ये ग्रुप बनाओ, तो वो आपको पता होना चाहिए। ये आप तभी अच्छी तरीके से यहाँ पे कर पाओगे अगर आपने जो अकाउंटिंग सीखी है वो प्रैक्टिकल तरीके से अगर सीखी होगी तो। तो दोस्तों ये तो था एक सभी कंपनी के अंदर, क्योंकि मालिक तो चाहे वो छोटे लेवल का कंपनी है तो भी उसके अंदर मालिक होगा, अगर वो बड़ी लेवल की कंपनी है तो वहां पर भी मालिक होंगे, तो जो ग्रुप है उनके कैपिटल अकाउंट के अंदर में रहेंगे। सेकंड हम बात करते हैं जो व्यापार का जो ट्रेडिंग अकाउंट हमारा बनता है परचेज और सेल का। अगर हम बात करें परसेंटेज वाइज की, जैसा कि कुछ बिजनेस होते हैं वहाँ पे केवल टैक्स फ्री की परचेज सेल होती है, कुछ बिजनेस के अंदर मिक्स होती है, जैसे कि टैक्स फ्री की परचेज भी होती है, 5% की होती है, GST 12, 18, 28 mix भी हो सकती है। तो इस टाइप की जो हमारी ट्रेडिंग होती है उसे हम ट्रेडिंग अकाउंट बोलते हैं। अगर हम परचेज का लेजर क्रिएट कर रहे हैं तो परचेज अकाउंट में जाएगा, और सेल का लेजर अगर हम क्रिएट कर रहे हैं तो सेल का जाएगा। तो अब हम समझते हैं भी परचेज और सेल का लेजर हमें यूज कहाँ करना पड़ता है। तो दोस्तों इसका जो यूज हम जब परचेज वाउचर और सेल वाउचर की जब हम एंट्री पास करते हैं तब हमें यूज करना होता है। तो किस तरीके से यूज करते हैं, आपको कुछ मैं एंट्री ऑलरेडी जो मेरे पास करी हुई है उस एंट्री के बारे में आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले हम चलते हैं परचेज वाउचर पे एंट्री। तो जैसा कि हम परचेज वाउचर पे परचेज इनवॉइस की एंट्री करते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर इनवॉइस का जो नंबर लिख देते हैं, ठीक है, यहाँ पर डेट आती है। अब उसके बाद हमारे से यहाँ पर पूछता है भी पार्टी का अकाउंट नेम आप दीजिए। अब जैसा कि मैंने यहाँ पर पार्टी का अकाउंट नेम बना दिया ABC trading company. तो जब हम ABC trading company का लेजर हम क्रिएट करेंगे तो उसका group selection हमारे के लिए क्या रहेगा, सन्ड्री क्रेडिटर। क्योंकि जो पार्टी, क्योंकि ज्यादातर लोग यहाँ पर क्या कर देते हैं, यहाँ पर पार्टी का नाम तो लिख दिया लेकिन अंडर में इसको परचेज अकाउंट कर देते हैं। लेकिन बाद में जब हम एंट्री करते हैं परचेज वाउचर के अंदर देखते हैं तो वहां के ऊपर उसके अंदर ऑप्शन हमें ABC trading company का लेजर दिखाई नहीं देता, जबकि हमने ABC trading company का लेजर बना दिया। तो आपको ये ध्यान रखना है, जो भी आपकी कंपनी का नेम से अगर कोई लेजर बनाओगे तो वो आपका सन्ड्री क्रेडिटर रहेगा। अब सन्ड्री क्रेडिटर का मतलब क्या होता है, अगर हम इस ग्रुप की बात करें तो यहां से हम इसको देख सकते हैं भी जिस कंपनी फर्म से अगर हम उधार सामान खरीदते हैं, यानी कि जो हमारे सप्लायर्स होते हैं जिससे हम सामान को खरीदते हैं, तो उनका जब हम लेजर क्रिएट करेंगे तो उनका जो ग्रुप रहेगा वो सन्ड्री क्रेडिटर के अंडर में हम उसको रखना पड़ेगा। तो ये हमारे लिए कंपनी है और कंपनी का हमने लेजर क्रिएट किया तो इसका ग्रुप हम रखेंगे सन्ड्री क्रेडिटर। तो ये आप देख सकते हो ग्रुप है, कुछ इसके सब ग्रुप के बारे में हम बात करेंगे। जैसे ऊपर आपको सन्ड्री क्रेडिटर दिखाई दे रहे हैं, नीचे आपको इसका करंट लायबिलिटीज दिखाई दे रहा है। तो करंट लायबिलिटीज क्या चीज है, सन्ड्री क्रेडिटर क्या चीज है, ये हम नेक्स्ट पार्ट के अंदर बात करेंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में हम केवल जो कॉमन ग्रुप है उसी के बारे में बात करेंगे, ताकि जो फ्रेशर अकाउंटेंट लोग हैं वो इसके ज्यादा उलझन में ना पड़े। तो उसके बाद के अंदर ये सारी जो डिटेल्स है, कंपनी का नाम, नेम, एड्रेस वगैरह सब कुछ हम यहाँ पर डाल के अगर वो रजिस्टर्ड है तो रजिस्टर्ड कर देंगे, अनरजिस्टर्ड है तो इसको हम यहाँ से अनरजिस्टर्ड भी रख देंगे। तो ये तो था हमारा सन्ड्री क्रेडिटर का लेजर।
उसके बाद में जब हम यहाँ पर आती बात आती है नेम ऑफ आइटम में स्टॉक आइटम, तो यहाँ पर हम स्टॉक आइटम भी क्रिएट कर लेते हैं। स्टॉक आइटम किस तरीके से हम करते हैं वो भी हम आपको बताएंगे। जैसा कि हम क्रिएट पे जाके स्टॉक आइटम क्रिएट करते हैं, हालांकि इसके ऊपर हम कोई डिस्कस ज़्यादा मैटर नहीं करेंगे। स्टॉक आइटम वगैरह मैं ऑलरेडी इस चैनल पर वीडियो अपलोड है, तो वहां से भी आप इसको जाके देख सकते हो। tally prime list की आप प्ले लिस्ट ओपन कर लो, टोटल वीडियो आपको वहां से मिल जाएंगे। तो वापस हम चलते हैं उस परचेज वाउचर के ऊपर, और जैसे हम एंट्री पास करेंगे यहाँ पे स्टॉक आइटम की डिटेल, क्वांटिटी वगैरह फिलअप हम कर देंगे। और बात आती है जब ये जो लेजर हमारा बनता है अकाउंटिंग डिटेल के अंदर, ये हमारा ट्रेडिंग अकाउंट होता है। जैसा कि हमने यहाँ पे कंप्यूटर पर जीएसटी 18% परचेज का एक लेजर क्रिएट किया, तो ये हमारे ट्रेडिंग अकाउंट होते हैं। जब इस लेजर को हम बनाएंगे ना, ये लेजर हमारा परचेज अकाउंट के अंडर में जाएगा। तो यहाँ पर ये नहीं है अभी पार्टी का नाम आएगा, पार्टी का अकाउंट नहीं मिलेगी, अभी आपने परचेज किस टाइप की करी है। खाली कई लोग देखते हैं अभी सीखते वक्त यहाँ पे केवल परचेज का लेजर कर देते हैं, खाली ओनली परचेज, और उसको परचेज अकाउंट में कर देते हैं। चाहे आपने परचेज अकाउंट कर दिया हो, चाहे यहाँ पर आपने परचेज अकाउंट ही लिख दिया हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको वो अपने कॉमोडिटी के अकॉर्डिंग यहाँ पर लेजर क्रिएट कर लेना चाहिए। तो ये जो लेजर होता है ना हमारा, जैसा कि अभी आपने देखा था यहाँ पर भी व्यापार के trading accounts, goods tax free purchase, goods GST 5% purchase, 12%, 18% purchase, 28% purchase. तो ये परचेज का जो लेजर है ये हमारा ग्रुप परचेज अकाउंट के अंडर में जाएगा। तो ये क्योंकि हम परचेज एंट्री की पास कर रहे हैं यहाँ पे परचेज वाउचर है जो, तो इसलिए हमें यहाँ पर परचेज अकाउंट है जो पूछता है। तो ये हो गया आपका एबीसी ट्रेडिंग कंपनी, तो हो गया सेंट्री क्रेडिटर, और जो आपने यहाँ पर ये परचेज का जो लेजर बनाया ये आपका ट्रेडिंग अकाउंट हो गया, जो कि जाएगा परचेज अकाउंट के अंडर में। क्योंकि अगर यहाँ पर आपने लेजर तो नाम लिख दिया परचेज, लेकिन अंडर में अगर आपने सेंट्री क्रेडिटर कर दिया तो ये लेजर आपको वहां पर दिखाएगा ही नहीं, क्योंकि जो भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर होते हैं वो अपने ग्रुप के अकॉर्डिंग जो हमने इसको ग्रुप का सिलेक्शन दिया उसी के अकॉर्डिंग हो ही वो काम करेगा। अगर आपने यहाँ पर सेंट्री क्रेडिटर लिख दिया तो ये समझेगा भी ये आपका एक सप्लायर है, आपने इस कंपनी से कोई सामान परचेज किया है, लेकिन ये कोई कंपनी का नाम तो हमने यहाँ पे लिखा नहीं, केवल हमने परचेज का लेजर तैयार किया हुआ है। तो इस तरीके से हमने परचेज का लेजर है जो यहाँ पर पास कर देते हैं। उसके बाद में बात आती है यहाँ पर ये जो जैसे हम एंट्री करते हैं तो यहाँ पर आपको देखो लिस्ट ऑफ लेजर अकाउंट एक ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है। तो इसके अंदर काफी सारे लेजर हमें यहाँ पर सेलेक्ट करने पड़ते हैं। ज़्यादातर हम यहाँ पर CGST और SGST के लेजर ही यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं, या इसके अलावा आपको डिस्काउंट दिए है या आपने कोई फ्रेट चार्जेस वगैरह ऐड किया है, कोई लेस किया है, तो वो कोई कुरियर चार्जेस है, कोई पैकिंग चार्जेस है, तो लिस्ट ऑफ ग्रुप के अंदर आपको यहाँ पर दिखाई देगा। ये आपको कब दिखाई देगा, जब हम यहाँ पर स्टॉक आइटम पे हैं हमारा कर्सर, और जब आपकी स्टॉक आइटम कंप्लीट हो चुकी होती है और इंटर प्रेस करके जैसे हम इस टोटल लाइन के नीचे की साइड में आएंगे इंटर मार के, तब हमारे यहाँ से लिस्ट ऑफ ग्रुप में से लेजर है जो स्टार्ट हो जाएंगे।
अब बात रही भी SGST tax और CGST tax, ये ऑटोमेटिक कैलकुलेशन नहीं होते। तो कैलकुलेट ऑटोमेटिक न होने का कारण क्या हो गया कि जब हम CGST tax का लेजर हम क्रिएट करते हैं तो अब CGST tax और SGST tax का जो ग्रुप हमारा रहता है वो रहता है ड्यूटीज एंड टैक्सेस में। आप देख रहे हो ये भी एक करंट लायबिलिटीज का ही पार्ट है। तो इस लिस्ट में अगर हम बात देखते हैं जिस व्यक्ति को हम उधार सामान बेचते हैं, जब हम सेल करते हैं कस्टमर को, तो उसका जो group selection रहता है वो सेंडरी डेप्टर में रहता है। और उसके बाद में यहाँ पर जो हमारे सभी जो टैक्स के खाते हैं, जो हमारी लायबिलिटी है, जैसे CGST हो गया, SGST हो गया, IGST tax हो गया, कोई TDS हो गया, TCS हो गया, यानी कि ऐसा कोई भी टैक्स जो हमने हमारे कस्टमर से कलेक्ट किया है तो वो हमारा ड्यूटीज एंड टैक्सेस में रहेगा। विशेषकर जो CGST tax, SGST tax और IGST tax है, तो ये एक हमारे लिए कॉमन है, चाहे वो परचेज लेजर है चाहे वो सेल लेजर है। तो इसके लिए हम यहाँ पर इसका जो group selection करेंगे वो ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाएगा। जैसे हम ड्यूटीज एंड टैक्सेस पे जाते हैं तो हमारे से ये पूछता है कि आपकी जो ड्यूटी है वो किस टाइप की है, तो इसके अंदर हमारे ये सारे टैक्स आ जाते हैं यहाँ पे। तो इसमें से हमें GST को सिलेक्ट करना होता है क्योंकि CGST, SGST और IGST GST का ही पार्ट है। तो और उसके बाद में हम जैसे इंटरप्रेस करते हैं तो टैक्स टाइप में हमारे से ये पूछता है ये जो टैक्स का लेजर आपने क्रिएट किया ये वो सेंटर का टैक्स है, स्टेट का टैक्स है या फिर कोई इंटीग्रेटेड टैक्स है। तो जैसी बात आपने CGST tax है तो CGST central tax का पार्ट होता है, SGST जो टैक्स होता है वो हमारा स्टेट टैक्स का पार्ट होता है, और IGST tax अगर हम लेजर क्रिएट करते हैं तो वो हमारा इंटीग्रेटेड टैक्स का पार्ट होता है। तो ये यहां से आपको सिलेक्शन देनी पड़ती है। एंटर प्रेस करते हुए हम इसको भी सेव करेंगे। तो इस तरीके से CGST tax और SGST tax है वो दोनों सेम हमारे ड्यूटीज एंड टैक्सेस में बनते हैं। अब हम बात करते हैं सेल वाउचर की। जिससे हम सेल वाउचर पे आते हैं, सेल वाउचर की एंट्री पास करते हैं, वाउचर का नंबर यहाँ पे लिख देते हैं। अब उसके बाद में हम एक अलग कोई सेल का लेजर देखते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे केस ओपन कर दिया और यहाँ पर जब हम कस्टमर का नाम देते हैं, जैसे कि राजकुमार दे दिया। अब ये जो राजकुमार है ये हमारे लिए क्या हो गया, एज ए कस्टमर हो गया। तो अब इस कस्टमर का जब हम लेजर क्रिएट करेंगे तो ये हमारा सेंडरी डेप्टर के अंदर रहेगा, क्योंकि जैसा कि अभी हमने यहाँ पर देखा था भी जिस व्यक्ति को हम उधार सामान है जो सेल करते हैं, यानी कि जो हमारे कस्टमर होते हैं उसका ग्रुप हम यहाँ से सेंडरी क्रेडिटर को सिलेक्ट करते हैं, तो ये सेंडरी क्रेडिटर में रहेगा। और उसके बाद में जब बाकी की इंफॉर्मेशन है, अगर वो रेगुलर है तो रेगुलर वगैरह, अगर वो अनरजिस्टर्ड है तो यहाँ पे इसको अनरजिस्टर्ड वगैरह सिलेक्ट करके सेव कर देते हैं। उसके बाद में सेम वही स्टॉक आइटम आ जाती है और स्टॉक आइटम को जैसे हम पास करते हैं तो एक लेजर हमारे लिए यहाँ पर आता है। अब ये हमारा बन गया सेल का ट्रेडिंग काउंट, जैसा कि GST 18% cell local की है। अब जब हम सेल के जब हम लेजर क्रिएट करते हैं ना, तो अभी सेल का लेजर हमारे लिए आएगा यहाँ पर सेल काउंट का, क्योंकि अभी हमने देखा था यहाँ पर ग्रुप के अंदर जिस कंपनी ये जो हमारे गुड्स का टैक्स फ्री सेल, सेल का सेल काउंट में और परचेज का परचेज काउंट के अंदर, तो काफी सारे कंफ्यूजन यहीं पे आके हो जाता है। लेजर तो बनाते हैं हम सेल का और अंडर ग्रुप में हम दे देते हैं सेंडरी डेप्टर दे देते हैं, क्रेडिटर दे देते हैं या खर्चा दे देते हैं, इनकम दे देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। सेल का लेजर तो सेल काउंट में ही जाएगा वो।
और उसके बाद के अंदर इंटर पास करते हुए हम जाएंगे तो इसी तरीके से जो हमने CGST और SGST का जो लेजर हमने क्रिएट कर रखा है वो लेजर आपको यहाँ पर भी मिल जाएंगे। जैसे CGST tax है तो वो सेम वो ड्यूटीज एंड टैक्सेस। तो ये आप अलग अलग परचेज के लिए अलग और सेल के अलग अलग बनाना चाहो तो अलग अलग भी बना सकते हो। अगर आप इसको एक कॉमन रखना चाहते हो तो आप इसको कॉमन भी रख सकते हो। ये आप अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग रख सकते हो। भी हमें परचेज के लिए अलग कैसे रखना होता है, सेल के लिए अलग कैसे रखना होता है, इसके लिए भी आपको हमारे tally prime software की जो प्ले लिस्ट है हमारे YouTube channel पे, वहां पर आपको मिल जाएगा अलग अलग डिटेल के साथ में, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, वहां से आप इस वीडियो को देख सकते हो। तो इस तरीके से हम इंटर इंटर पास करते हुए इसको एक्सेप्ट करेंगे। तो दोस्तों ये तो थे हमारे कुछ कॉमन लेजर। कॉमन लेजर का मतलब ये अब ये छोटा दुकानदार है तो उसने भी सेल की एंट्री करी है, उसने भी परचेज की एंट्री करी है, कैपिटल भी उसने लगाई है, तो ये बेसिक है। ये तो अगर कोई बड़ा दुकानदार होगा, बड़ी कंपनी होगी तो वो भी पूंजी लगाएगा, वो भी सेल परचेज करेगा, वो भी कस्टमर को उधार बेचेगा, उधार खरीदेगा भी। तो ये थे हमारे कॉमन कुछ लेजर, क्योंकि उसमें टैक्स भी लगेगा। अगर मान लीजिए कुछ कंपनी ऐसी है जो बिल्कुल फ्रेशर है, यानी कि जिन्होंने अभी शुरुआत करी है, उसकी जो टर्नओवर मात्र कोई 50 से 60 हज़ार रुपए की है या अंडर 1 लाख या 2 लाख 5 लाख तक है, तो वो हो सकता है ये टैक्स के लेजर ना बनाए। और बड़ी कंपनी है जिनके टर्नओवर 1.5 करोड़ से ज़्यादा किया तो उनके लिए मतलब 40 लाख से अगर जिनकी ज़्यादा की है तो जाहिर सी बात है उनको तो GST का रजिस्ट्रेशन नंबर लेना ही पड़ेगा। तो उस कंडीशन के अंदर वो SGST, CGST और IGST का भी लेजर है जो क्रिएट करते हैं। और उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों, ये काफ़ी जो व्यापार के जो खर्चे के लेजर हम क्रिएट करते हैं, जैसे कि हमारा शॉप का एक्सपेंसेस लेजर हो गया, ठीक है ना, कुछ सैलरी का हो गया, इलेक्ट्रिकल एक्सपेंसेस का लेजर हो गया, जर्नल एक्सपेंसेस हो गए, लेबर के हो गए, तो ये सारे के सारे हमारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंदर हम रखते हैं। अब कौन कौन से लेजर हम रखते हैं इसको भी हम एक बार देखते हैं। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस लेजर हमारा कहाँ जाता है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का वो पार्ट है। तो जैसे कि हमने एक लेजर यहाँ पर हमने क्रिएट किया, जैसे हमने लिख दिया अभी शॉप एक्सपेंसेस, तो अब ये हमारी कंपनी के लिए खर्चा है, तो खर्चे के लिए हम क्या करेंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस को यहां से सेलेक्ट करेंगे। अगर ये हमारी अगर कोई इनकम होती है, जैसे कि हमने एक इनकम के रूप में कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है, व्यापार की सभी की जो इनडायरेक्ट रूप से जो इनकम होती है, जैसा कि कोई हमें इंटरेस्ट मिला है, ब्याज मिला है, कमीशन मिला है, कोई कैश डिस्काउंट मिला है, कोई ट्रेड डिस्काउंट मिला है, तो वो सारे के सारे हमारे इनडायरेक्ट इनकम है। यानी कि हमारे व्यापार के लिए जो अगर इनकम का पार्ट है तो वो इनडायरेक्ट इनकम के, और व्यापार का अगर कोई खर्चे का पार्ट हो रहा है वो, तो वो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस का आ जाएगा। और डायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंदर जैसे कुछ हमारा जो लेबर वगैरह कुछ लगती है डायरेक्ट, इसके ऊपर हम डिटेल के साथ नेक्स्ट वीडियो हम जब चर्चा करेंगे तब आपको बताएंगे कि डायरेक्ट एक्सपेंसेस और इनडायरेक्ट जो डायरेक्ट एक्सपेंसेस और डायरेक्ट इनकम का जो पार्ट है वो कब यूज होता है। और उसके बाद में करंट लायबिलिटीज का, secured loan, unsecured loan, fixed asset, loan advances, security and deposit, क्योंकि अब ये जो नीचे के पार्ट के जो आगे ना ग्रुप, ये अब धीरे धीरे जो बड़ी बड़ी कंपनी के है उनके अंदर यूज होना स्टार्ट हो जाता है। अब ये जिनकी जो टर्नओवर जो मैंने जैसा कि आपको बताया जिसके 5 से 10 लाख या 15-20 लाख है, तो हो सकता है उनके लिए ये लेजर जो ग्रुप है वो काम ना आए। लेकिन कहाँ यूज कहाँ होते हैं इसके बारे में हम डिस्कस जरूर करेंगे, लेकिन इसके लिए हम पार्ट सेकंड आपके लिए तैयार करेंगे, क्योंकि अगर सारी बातें हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो सकता है। तो दोस्तों उम्मीद है आज जो हमने बेसिक बातें इस वीडियो में जो डिस्कस हमने करी है कुछ बेसिक्स ग्रुप्स को लेके, जो कि कॉमन है छोटे व्यापारी के लिए भी और बड़े व्यापारी के लिए, तो उम्मीद है आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हम जरूर कोशिश करेंगे जो नेक्स्ट पार्ट का जब हम वीडियो बनाएंगे तो उसमें आपका जो क्वेश्चन है उसको भी हम उसमें जरूर शामिल करेंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो जरूर लाइक करें, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर भी करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।